नमस्ते, मैं हूं acharya pratishtha. Flat abs तो सब चाहते हैं, हालांकि हमारी बहुत सारी वीडियोस flat abs पर ऑलरेडी यूट्यूब पर हैं और हमें बहुत अच्छा लगता है जब हमें ऐसा फीडबैक मिलता है कि आचार्य जी सात आठ किलो तो हमने आपके वीडियोस देख के ही कम कर लिया, अब हमने weight loss प्रोग्राम आपका ज्वाइन किया है आगे की यात्रा के लिए। और ऐसा फीडबैक प्रभु की कृपा से हमें बहुत बहुत बार मिलता है। पिछले weight loss प्रोग्राम में एक साधिका थी जिन्होंने बताया कि उन्होंने नौ किलो वजन सिर्फ हमारे ऑनलाइन जो वीडियोस उपलब्ध हैं उनसे देख देख करके घटाया है और अब वो weight loss प्रोग्राम इसलिए ज्वाइन कर रही हैं ताकि वन टू वन हमसे, हमारी टीम से सीख सकें। और दस दिन के weight loss प्रोग्राम में उन्होंने पाँच किलो वजन और घटा दिया। ऐसे ही इस बार वाले weight loss प्रोग्राम में एक साधक ने बताया कि उन्होंने आठ किलो वजन पिछले दो महीने में घटाया है हमारे कार्यक्रम देख देख के, और अब वो आगे और घटा रहे हैं। तो आज मैं आपको एक ऐसा बहुत सरल सी संयुक्त गति बताने वाली हूँ जिसका अभ्यास मोस्टली बड़ी रिगरस प्रैक्टिसेस होती हैं पेट की चर्बी कम करने की। हालांकि हमने एक वीडियो, अ, पीछे शेयर किया था जिसमें जो ऐसे पेशेंट्स हैं जिनको बैक पेन का प्रॉब्लम है, क्योंकि बैक पेन वाले फॉरवर्ड बेंडिंग कर ही नहीं सकते और इस वजह से वो पेट की चर्बी कम करने वाले अभ्यास ही नहीं कर पाते हैं। तो हमने एक वीडियो शेयर किया था आप लोगों से पिछले, अ, कुछ समय में, उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर शेयर करवाएंगे। आपको अगर सीवियर बैक पेन है, लंबर पेन है, लोअर बैक पेन की प्रॉब्लम है, तो आप जो क्रियाएं उस वीडियो में बताई गई हैं उनको करके भी अपनी पेट की चर्बी कम कर सकते हैं, flat abs पा सकते हैं। लेकिन आज हम एक ऐसी संयुक्त गति सीखने वाले हैं। संयुक्त मीन्स कॉम्बिनेशन ऑफ टू थ्री गतिज, जो आपकी पेट की चर्बी को बहुत आसानी से कम करेगा, flat abs मिलेंगे आपको। और सबसे महत्वपूर्ण चीज़ कि इसमें कोई भी ऐसी प्रैक्टिस नहीं है जो, अ, अधिकतर लोग ना कर सकें। लेकिन हाँ, अगर at any point of time आपको अनकंफर्टेबल लगे क्योंकि आपकी फिजिकल कंडीशन क्या है, तो उस वाले पार्ट को आप स्किप भी कर सकते हैं। तो आइए सीधा-सीधा आरंभ करते हैं संयुक्त गति का अभ्यास। इसके लिए सबसे पहले हम इस तरह से, अ, वज्रासन में बैठेंगे, आसन बिछा करके इसका अभ्यास करें, चलते फिरते गद्दे पर ऐसा वाला अभ्यास नहीं करना है। क्या रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं योगाभ्यास करने के, ये भी हमने आपसे साझा किए हैं, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर करवा देंगे। तो इस स्थिति में पहले बैठेंगे और सबसे पहले वज्रासन के बाद हम लेंगे दंडासन का अभ्यास। तो इसको अच्छे से समझ लीजिए। आपने अपने हाथों को जमीन पर टिका दिया, घुटने के बल आ गए, और अब बहुत फास्ट नहीं करना है हमें, है ना? कहते हैं ना तेजी का काम शैतान का, तो तेजी के साथ नहीं, आराम आराम से कीजिए ताकि आपके एक एक पार्ट पर आप उसके इफेक्ट को फील करें। इस स्थिति में आकर के ऐसे अपने दोनों पैरों को सीधा कर लेना और कमर धोबी के फट्टे की तरह बिल्कुल सीधी हो जाए।
दंडासन। थोड़ी देर रुकेंगे, पेट पर पड़ने वाले प्रभाव को अनुभव करेंगे और फिर साष्टांग प्रणाम की स्थिति में, यानी आठ अंग जमीन पर हैं, दोनों पंजे, दोनों घुटने, दोनों हथेली, छह, सातवां आपका सीना, आठवां आपकी चिन, ठुड्डी। यहां से भुजंगासन की स्थिति, सांस भरते हुए एड़ी पंजे मिले हुए, यथा सामर्थ्य रुकना। अब सांस छोड़ते हुए गुरु प्रणाम आसन की स्थिति, फिर से वज्रासन, शिशु गति, दंडासन, साष्टांग प्रणाम, भुजंगासन, गुरु प्रणामासन। फिर से देखिए, तीसरी बार दिखा रहे हैं, वज्रासन, शिशुगति, दंडासन, साष्टांग प्रणाम, भुजंगासन, गुरु प्रणामासन, वज्रासन। रिलैक्स। कम से कम दस बार आप इसका अभ्यास कीजिए। देखिए, हमने तो सिर्फ चार बार किया, पर कॉन्टिन्यूसली बहुत देर से शूट कर रहे हैं, थोड़ी सी सांस की गति बढ़ गई है ना। आप ही देखिए, बहुत फास्ट नहीं किया हमने, बट कितनी स्ट्रेंथ वाली एक्सरसाइज है, कितना स्ट्रेंथ हमारे शरीर का लेती है। आप इसका अभ्यास कीजिए, आपको एक हफ्ते में ही साइड abdominalfat में आराम लगना शुरू हो जाएगा। पर हमें नियमित अभ्यास करना है। और कोई प्रश्न अगर आपके मन में है, कोई शंका है, हमें ज़रूर भेजिए। आप नीचे कमेंट बॉक्स में अपने प्रश्न भेज सकते हैं, क्वेश्चंस भेज सकते हैं। हम समय-समय पर लाइव भी जुड़ते रहते हैं, तो आपके प्रश्नों को लाइव में भी ले लेंगे। आप हमारे साथ जुड़ें। अगर आपको इन वीडियो से फ़ायदा हो रहा है तो अपने सारे कॉन्टैक्ट्स में bharat yoga यूट्यूब चैनल का लिंक ज़रूर भेजें, ताकि जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है वो भी सब्सक्राइब कर लें और हमारे सभी वीडियोस को अंग्रेजी में देखने के लिए bharat yoga English YouTube channel पर जरूर जाएं। आप सभी के लिए बहुत सारी शुभकामनाएं, आशीर्वाद। खुश रहें, आनंदित रहें। हरिओम।